Assalamu alaikum and welcome back to my channel आज ना कोई recipe नहीं कुछ नहीं कि आज बहुत बड़ा खुला सा करने वाली हो मैं और वो क्या है क्योंकि अभी तो पता है ना यूटूब पे नया ना एक ये आया है यूटूब पे आया है नया अप्टेट और वो अप्टेट क्या है कि आज से जो लोगों ने अपने subscribers hide किया है उसको unhide करना है क्योंकि eventually YouTube अभी ना सब कुछ open they want us to show the subscribers it's fine कुछ मुश्किल नहीं है हम लोगों ने अपने दिल मतलब ऐसे कुछ चुपाने के लिए नहीं था हूँ जैसे कि we felt back because we are new YouTubers we are newcomers on this you know social media channel I mean in this platform तो हमें लग रहा था okay अगर हम लोग दिखाएंगे तो शायद हमें कुई सब्सक्राइब करेंगे तो मैं आज खुलासा करोंगी कि मेरे subscribers कितने हैं तो वीडियो पर बने रहे ना पूरा वीडियो देखना और एक को सपोर्ट करना इस फाइन अगर वहां पे नया अप्डेट आया है तो कोई नहीं और बहुत सारे आप्डेट आते रहेंगे इसके मतलब यह नहीं हम लोग करेंगे तो दिखाती हूं आपको कितने है देखना वीडियो पेटा वालकम बैक तो मैं चैनल तो आज मेरे किचन मे बन राया है वेजेटेबल प्लाव वोभी वनपॉर्ट झटपट और हेल्दी और इसी और डिलिश्यों तो बड़ा सा पॉट लिया है उसमें मैंने दाला है खडे मसाले खड़े मसाले जो है डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में लिग दोंगी और भर के मैंने दो बड़े से प्याज डाला है फिर जब प्यास सोटी किया है उसके बाद में एड़ किया है दो बड़े से स्पोन जिंजर गालिक पेस्ट के अच्छे इससे इसको sotay कर दो, जब तक वो थोड़ा सा color change नहों जाए फिर मैंने add किया है कुछ सबजियां, जो हर एक के घर में होती है तो मैंने add किया है यहाँ पे carrot, दो बड़े से, थोड़े से beans थे मेरे पास जो घर के थे मैंने यहाँ पर एड किया है कॉली फ्लार दो बड़े से टमाटर जो अविलेबल है एड कर तो जट पड बनने वाली है फिर मैंने इसमें दाला है वन बिग क्यूब ऑफ वेजिटेबल स्टॉक तो वेजिटेबल स्टॉक दाल अगर वो है तो डाल दो अदर्वाइस यू कन स जेरा पाउडर और मेरे पास घर का बना हुआ था बिढयानी मसाला में जो डाला था फिर मैंने एड किया दो बड़े से स्पून आफ कुर्ड मैं भी ताल जरूर क्योंकि इसी से फ्लेवर आएगा फिर फाइनली मैंने डाला है इसमें कटकर के कैबच बहुत अच्छी बनी घर में गैस थी उन्होंने सबने इंजॉई किया है और मैंने यहां पे टू कप ऑफ बिग पासमती राइस यूज किया है क्योंकि कॉंटिटी ज्यादा है तो वन पॉट में ही बनने वाली है डिलिशिस ट्राइ करनो अच्छे से मिक्स कर दो दो कप के लिए मैंने यहां पे च कॉल्ट आड करके चड़ा दिया है पकाने के लिए 20 मिन्ट्स के अंदर बन के तयार थी सो मैक्सिमम 45 मिन्ट्स के अंदर यह बन के रेडी थी टी ट्राइट इस रेसी पीए और लेक में नो इन्ट्राइक्ट्छिन से ए रिगार विट तेल्टें तेल दें टेक्यर बाई ब आफस्ट एसी बनीती मेरी प्लाव, I hope you enjoy. बाइ बाइ!